ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान देखिए, अगर आपको हरी मिर्च खाने का बहुत मन करता है या हरी मिर्च को देखकर आपका जी खराब होता है, और दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान देखिए हरी मिर्च खानी चाहिए या नहीं, और इसका क्या संकेत होता है, लड़का लड़की से कोई लेना देना है, उनके जेंडर से कोई लेना देना है या नहीं, और जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग जो बताते हैं, देखिए गर्भवती महिला के खाने पीने से भी वो काफ़ी हद तक अंदाज़ा लगा लेते हैं कि आपको लड़का होगा या लड़की होगी। दोस्तों, इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी दे रही हूँ कि हरी मिर्च खाने का क्या मतलब होता है, लड़का लड़की के जेंडर से कोई लेना देना है या नहीं। दोस्तों, उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान देखिए गर्भवती महिला में बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, जिससे कि आपको कोई चीज़ बहुत अधिक पसंद आती है और कोई चीज़ हमें बहुत ही नफरत हो जाती है। तो दोस्तों, हमारे बड़े बुजुर्ग बताते हैं कि अगर गर्भवती महिला को प्रेगनेंसी के दौरान दूसरे तीसरे महीने से ही अगर हरी मिर्च खाना बहुत अधिक पसंद होता है तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। दोस्तों, आप अपनी प्रेगनेंसी के दौरान ये नोटिस कर सकते हैं कि अगर आपको खाने में छुकी हुई मिर्च खाना या मिर्च भरेवा खाना या हरी मिर्च खाने का अगर आपको मन करता है तो ये लक्षण देखिए लड़का होने का माना जाता है। साथ ही दोस्तों, मेरे खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है, क्योंकि मेरे भी दो बेबी बॉय हैं और मैंने अपनी प्रेगनेंसी के दौरान मुझे हरी मिर्च खाना बहुत ही पसंद था, लेकिन जो मेरे घर में बड़े थे और मेरे हस्बैंड कहते थे कि भी हरी मिर्च ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, ये बच्चे के लिए नुकसानदायक होता है। तो हमारे बड़े बुज़ुर्ग भी कहते हैं कि भाई आपको हरी मिर्च ज़्यादा नहीं खानी चाहिए क्योंकि ये बच्चे के लिए नुकसानदायक होता है। दोस्तों, इसका साइंटिफिकली कोई लॉजिक तो नहीं है, लेकिन आप अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर सलाह लें कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान हरी मिर्च खानी चाहिए या नहीं। वहीं पर दोस्तों, अगर आपको हरी मिर्च बिल्कुल भी पसंद नहीं है या हरी मिर्च को देखकर आपका जी खराब होता है, उसकी आपको स्मेल अच्छी नहीं लगती है, तो ये लक्षण देखिए लड़की होने का माना जाता है। दोस्तों, ये सभी जो आपको मतलब खाने का मन करना और खाने का मन ना करना, ये हार्मोनल चेंजेस के कारण होता है। इनका साइंटिफिकली कोई भी लॉजिक नहीं है, लेकिन अधिकतर गर्भवती महिलाओं में ये लक्षण देखा गया है, तो अधिकतर महिलाओं को मतलब बेबी बॉय हुआ है, तो उसी के आधार पर हम आपको जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों, कोई भी लक्षण देखिए हंड्रेड परसेंट नहीं होता है और किसी चीज़ को खाने का मन करना और किसी चीज़ से आपको नफ़रत होना, ये सब हार्मोनल चेंजेस के कारण होता है। इनका लड़का लड़की के जेंडर से कोई लेना देना नहीं है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय नमः।